हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों जब भी आप लोग यहां पर अपने मोबाइल को चार्ज में लगाते हैं तो यहां पर आपको प्रॉब्लम क्या होता है कि यहां पर आपके मोबाइल में चार्जिंग में जो है कनेक्टेड एंड डिसकनेक्टेड का प्रॉब्लम आता है। यानी कि जैसे ही आप लोग अपने मोबाइल को चार्ज में प्लग इन करते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली चार्ज होने लगता है और चार्ज होना बंद भी हो जाता है और फिर से चार्ज होने लगता है। तो इस तरीके से जो है आपको प्रॉब्लम आता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ तरीके बताऊंगा, इन तरीकों को आपको अप्लाई करना है, फिर आपका प्रॉब्लम यहाँ पे ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना, सबसे पहले ना आपको अपने फ़ोन में जो भी केबल आप लोग यूज़ करते हैं तो उस केबल को सबसे पहले देख लेना है कि वो केबल कहीं ख़राब तो नहीं हो चुका है। कभी-कभी क्या होता है ना, ज़्यादातर जो है प्रॉब्लम केबल में ही आता है। अगर आप जो है सस्ते केबल यूज़ करते हैं बीस से तीस रुपये वाले, तो वैसे केबल में दोस्तों आपको प्रॉब्लम आता है। तो आप लोग जो है केबल को चेक कर लीजिए, कभी-कभी ये जो है ख़राब हो जाता है। तो ऐसे में जो है आपका मोबाइल चार्ज होता है और फिर से बंद हो जाता है, फिर से चार्ज होता है और फिर से बंद होने लगता है, ठीक है। तो केबल को चेक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको आ, चार्जर को चेक कर लेना है। अगर दोस्तों चार्जर बहुत चांसेस कम है कि ये ख़राब हो जाए, बट फिर भी आप चेक कर सकते हैं। आप चेक किस तरीके से करेंगे, आप लोग यहाँ पर उसी चार्जर से आ, किसी दूसरे फ़ोन को चार्ज करके देखिए, अगर उसमें चार्ज नहीं हो रहा है और यहाँ पर अगर आपके एडाप्टर से जो है जला हुआ स्मेल आ रहा है तो आप लोग यहाँ पर इस तरीके से जो है चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको भी आपको चेक कर लेना है। वैसे तो चार्जर जो है, जो एडाप्टर है उसमें जो है प्रॉब्लम बहुत कम आता है, ज़्यादातर जो प्रॉब्लम रहती है वो जो है केबल वायर्स में देखने को मिलती है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, कभी-कभी क्या होता है कि जब आप लोग चार्ज लगाते हैं यहाँ, यानी कि जहाँ पर आप लोग चार्ज को प्लग इन करते हैं तो वहाँ पर आपके फ़ोन में हो सकता है कि डस्ट वगैरह यहाँ पे आ चुका होगा, या तो फिर धूल वगैरह जो है कभी-कभी जम जाता है। तो फिर ऐसे में जो दोस्तों जो केबल है वो ठीक से कनेक्ट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो आपको जो है उसको भी चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन का जो प्लग इन पार्ट है वो यहाँ पर क्लियर है कि नहीं है। तो आप लोग उसको क्लीन कर लीजिए अच्छे से, फिर उसके बाद जो है आपका फ़ोन चार्ज होने लगेगा, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, कभी-कभी क्या होता है कि जहाँ पर आप प्लग इन करते हैं यूएसबी केबल को, तो वहाँ पर दोस्तों यहाँ पर हो सकता है कि आपके फ़ोन में डैमेज हो चुका हो, बट ऐसा नहीं होता है, चांसेस कम है। फिर भी आप लोग देख लीजिए कि कहीं आपके फ़ोन का जो प्लगइन है वहाँ पर जो है डैमेज तो नहीं हो चुका है। अगर डैमेज हो चुका है दोस्तों तो फिर इस कंडीशन में आपको अपना जो फ़ोन है उसको रिपेयर कराना पड़ेगा, ठीक है।
और कभी-कभी क्या होता है कि आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर का जो है प्रॉब्लम रहता है, यानी कि सॉफ्टवेयर अगर आप लोग बहुत दिनों से अपडेट नहीं करते हैं और आपके मोबाइल पर सॉफ्टवेयर अपडेट अगर आ चुका रहता है तो भी इस कंडीशन में आपको प्रॉब्लम आता है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल में सबसे पहले सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना है, ठीक है। तो फिर उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग जो है प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। और हो सकता है कि अगर आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन करें तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों जब भी आप लोग केबल वायर वगैरह लेते हैं, यूज़ करते हैं यहाँ पर यूएसबी के लिए, चार्जिंग के लिए, तो जो भी यूएसबी केबल आप लोग लेंगे वो आप लोग यहाँ पर कम से कम हंड्रेड से वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का लेंगे, ताकि जो है उसमें प्रॉब्लम जो है देखने को ना मिले, ठीक है। तो जो भी केबल वायर लेंगे आप वो थोड़ा महंगा वाला लीजिएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। और सस्ते केबल दोस्तों आप लोग बिल्कुल भी यूज़ ना करें, ऐसे में आपको फिर से जो है प्रॉब्लम आ सकती है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।